नमस्कार, मैं विजय पाराशर, Awaz Rajasthan Ki न्यूज़ चैनल में विधानसभा चुनावी समीक्षा में आज हम बात करेंगे पुष्कर विधानसभा क्षेत्र की। पुष्कर विधानसभा में कुल दो लाख पचास हजार के आसपास मतदाता निवास करते हैं तथा यहां मतदान हेतु कुल 240 मतदान केंद्र निर्वाचन विभाग द्वारा बनाए गए हैं। विधानसभा क्षेत्र में पिछले 10 वर्षों से भाजपा का कब्जा है तथा सुरेश सिंह रावत यहां से विधायक हैं। पिछले कार्यकाल में सुरेश सिंह रावत सरकार में संसदीय सचिव भी रहे, लेकिन रावत से पूर्व पुष्कर विधानसभा में 10 वर्ष से कांग्रेस का भी राज रहा। यहां पर वर्ष 2008 में कांग्रेस की नसीम अख्तर तथा 2005 में डॉक्टर श्री गोपाल बायती विधायक चुने गए थे। इस बार विधानसभा चुनाव नवंबर 2023 में प्रस्तावित हैं। विधानसभा चुनाव के दौरान ऊंट किस करवट बैठेगा यह अभी कहा नहीं जा सकता। वर्तमान में विधायक पद हेतु दावेदारी कर रहे दावेदारों के हावभाव देखें तो इस बार बगावत का खतरा साफ साफ दिखाई देता है। वर्तमान में चुनावी सरगर्मियां के बीच दावेदारी कर रहे दावेदारों में पार्टियां मजबूत दावेदार की तलाश में अलग अलग तरह से सर्वे करवा रही है। साथ ही संस्थाओं, पदाधिकारियों, व्यापारियों, किसानों तथा अन्य वर्ग के लोगों से फीडबैक भी ले रही है। आखिर प्रत्याशी के चयन में क्या मापदंड अपनाए जाएंगे, अभी तक इसका खुलासा नहीं किया गया। वैसे जो बात सामने आ रही है उसके अनुसार कांग्रेस इस बार कर्नाटक मॉडल पर चुनाव लड़ेगी। वहीं भाजपा के पास कोई खास मुद्दा व रणनीति नहीं है। भाजपा का फोकस बूथ स्तरीय कमेटी को सक्रिय करना तथा परिवर्तन यात्रा के नाम पर कार्यकर्ताओं में जोश बढ़ना है। भाजपा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर चुनावी मैदान में उतरेगी। वहीं कांग्रेस अपनी सरकार द्वारा चलाई जा रही विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं पर फोकस रखते हुए मतदाताओं के बीच जाएगी। पुष्कर विधानसभा में इस बार दावेदार कौन होगा, इसका अभी अपने अपने हिसाब से सभी लोग आकलन कर रहे हैं। भाजपा में वर्तमान में सुरेश सिंह रावत पूरी मजबूती के साथ खड़े नजर आ रहे हैं। वहीं बदलाव की मांग कर रहे मदन सिंह रावत, महंत सेवानंद गिरी, अशोक सिंह रावत, नरेंद्र सिंह रावत, ज्ञान सिंह रावत, डॉक्टर शैतान सिंह रावत, विधायक सुरेश सिंह रावत को सीधी चुनौती देते नजर आ रहे हैं। इनका कहना है कि रावत समाज से इस बार नए चेहरे को प्रत्याशी बनाया जाए। इस बार जिला परिषद सदस्य महेंद्र सिंह मजेवला, ब्राह्मण वर्ग के सुदर्शन इंदौरिया भी पुष्कर विधानसभा क्षेत्र में राजपूत या ब्राह्मण प्रत्याशी को टिकट की मांग करते हुए दावेदारी पेश कर रहे हैं। ऐसे में पुष्कर विधानसभा क्षेत्र से पूर्व में रावत समाज की ओर से चुनाव लड़ रहे श्रवण सिंह रावत भी अब मैदान में आ गए। श्रवण सिंह रावत ने भी उस समय 2008 में निर्दलीय चुनाव लड़ते हुए तीस हजार मत प्राप्त किए थे। वर्तमान में विधानसभा क्षेत्र में जो चर्चाएं हैं उसके अनुसार मदन सिंह रावत, जितेंद्र सिंह नौसल व महेंद्र सिंह मजेवला के नामों पर सर्वाधिक चर्चाएं हो रही है।
अब बात करते हैं कांग्रेस पार्टी की। यहाँ पर वैसे तो टिकट के दावेदार बहुत हैं, परंतु प्रमुख रूप से टिकट की लाइन में दो पूर्व विधायक व डेयरी अध्यक्ष सहित वक्फ बोर्ड के पूर्व चेयरमैन के अलावा सरपंच व नगर पालिका के चेयरमैन भी दावेदारी पेश करते नजर आ रहे हैं। ऐसे में कांग्रेस को भाजपा से अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। यूं कहें कि कांग्रेस को प्रत्याशी चयन के दौरान लोहे के चने चबाने पड़ सकते हैं। दावेदारों की सूची पर गौर करें तो पूर्व मंत्री नसीम अख्तर ने दावेदारी पेश की है। नसीम अख्तर वर्ष 2008 में पुष्कर के विधायक चुनी गई थी। इसके बाद हुए दो चुनाव में भले ही वो हार गई, लेकिन क्षेत्र में नसीम अख्तर लगातार सक्रिय रही। संगठन की मजबूती के लिए भी उन्होंने कार्य किया। अजमेर सरस डेयरी के चेयरमैन रामचंद्र चौधरी भी दावेदारी पेश करते नजर आ रहे हैं। चौधरी रूपनगढ़ क्षेत्र से प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदस्य हैं तथा रामचंद्र चौधरी के पास कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ साथ सरस डेयरी से जुड़े पशुपालकों की लंबी फौज है। रामचंद्र चौधरी का पशुपालकों और किसानों से सीधा जुड़ाव है। चौधरी का तर्क है कि पुष्कर विधानसभा क्षेत्र से जाटों को टिकट नहीं मिला। अगर जाट समुदाय को टिकट देते हैं तो भाजपा से जुड़े जाट कांग्रेस की ओर आकर्षित होंगे, जिसका सीधा सीधा फायदा कांग्रेस को मिलेगा। दावेदारों में पूर्व विधायक डॉक्टर श्री गोपाल बाहेती को लेकर भी क्षेत्र में चर्चाएं जोरों पर है। डॉक्टर श्री गोपाल बाहेती सहज सरल स्वभाव के धनी हैं तथा बाहेती की प्रबल दावेदारी मानी जा रही है। दावेदारों में पुष्कर नगरपालिका के पूर्व चेयरमैन दामोदर शर्मा तथा लोक अभियोजक विवेक पाराशर को लेकर भी चर्चा है। पाराशर का तर्क है कि पुष्कर विधानसभा धार्मिक तीर्थ है तथा यहां से पूर्व में ब्राह्मण प्रत्याशी भारी मतों से चुनाव जीते। धार्मिक नगरी से ब्राह्मण को टिकट देने से कांग्रेस की हिंदुत्व की छवि का फायदा होगा, जिसका लाभ सीधे सीधे 200 विधानसभा क्षेत्रों पर मिलेगा। वहीं दावेदारी कर रहे इकबाल छिपा का कहना है कि आज तक किसी भी पार्टी ने पुष्कर विधानसभा में रूपनगढ़ क्षेत्र से किसी को भी प्रत्याशी नहीं बनाया तथा वह विधानसभा क्षेत्र की सबसे बड़ी ग्राम पंचायत रूपनगढ़ के सरपंच है तथा सरपंच संघ के कोषाध्यक्ष भी। ऐसे में विधानसभा क्षेत्र के सभी सरपंच उनके सहयोग हेतु तत्पर रहेंगे। उन्होंने कहा कि क्षेत्र में मुस्लिम मतदाताओं की बहुलता का सीधा सीधा फायदा उन्हें प्राप्त होगा। युवा नज्जू भाई उर्फ निजामुद्दीन भी इस बार दावेदारी पेश कर रहे हैं। नज्जू भाई के पिता गेगल के सरपंच रहे तथा वर्तमान में उनका भतीजा गेगल का सरपंच है। नज्जू भाई के पास युवा वर्ग की बहुत बड़ी टीम है। युवा नज्जू भाई की सक्रियता को देखते हुए इनकी प्रबल दावेदारी को नकारा नहीं जा सकता। कांग्रेस पार्टी से इस बार रावत समाज के एडवोकेट राजेंद्र सिंह रावत व पूर्व विधायक शंकर सिंह रावत के पुत्र रणजीत सिंह रावत ने भी दावेदारी पेश की है। खैर, यह तो समय ही बताएगा कि किसे टिकट मिलता है, लेकिन दावेदारों की लंबी फौज को देख यह कहा जा सकता है कि प्रत्याशियों के चयन में पार्टियों को जरा सी भी लापरवाही बागी प्रत्याशी को मैदान में ला सकती है। ऐसे में दावेदारों को एक साथ बैठाकर आपसी सामंजस्य बिठाना पार्टियों के लिए कड़ी चुनौती साबित चुनाव से जुड़ी हर अहम खबर से रूबरू कराते रहेंगे।
हम आपको होगा।
हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।